जैन साथियों, इस ये टॉपिक जो है आज का बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। इसमें बताएँगे हम आपको SC ST की यदि आपने कोई ज़मीन खरीदी है रजिस्ट्रियाँ, तो ऐसी सभी रजिस्ट्रियाँ कैंसिल होने वाली हैं। क्या है आदेश और क्या है कानून, उसके बारे में आपको विस्तार से जानकारी मिलेगी और आप अपनी रजिस्ट्री कैंसिलेशन को शायद बचा सकते हैं। ठीक है, तो साथियों सबसे पहले इस टॉपिक में हम तीन महत्वपूर्ण पॉइंटों पर बात करेंगे जो कि विस्तार से, ठीक है, कि SC की यानी कि SC ST की ज़मीन आप कैसे खरीद सकते हैं, नया कानून क्या है। जैसे कि रिसेंट में 2023 में योगी सरकार ने, आपने न्यूज़ चैनल पर सुना होगा कि SC ST की ज़मीन खरीद सकते हैं, उस पर कानून एक्चुअली है क्या, यूपीआरसी सेक्शन क्या कहता है, सेक्शन 98 क्या कहता है, सेक्शन 80 क्या कहता है, इन सारे सेक्शंस के ऊपर बात करेंगे। दूसरा है सेकंड क्वेश्चन साथियों कि SC ST से खरीदी गई प्लॉट और ज़मीन की रजिस्ट्रियां कैंसिल होंगी, 100% कैंसिल होने वाली हैं, तो किन कंडीशंस में होने वाली हैं, ठीक है, वो कंडीशंस आपको बताएंगे जिनसे आपकी रजिस्ट्री कैंसिल शायद नहीं बच सकती है, ठीक है, और इसमें 90% रजिस्ट्री इस अनुसार जो है कैंसिल हो जाएंगी, ठीक है। तीसरा है वो है साथियों कि SC ST की ज़मीन खरीदने का सही लीगल प्रोसेस क्या है, ठीक है। साथियों सबसे पहले मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि SC ST की ज़मीन आप डायरेक्टली नहीं खरीद सकते। अगर ये बात नहीं जानते आप तो जान जाइए, क्योंकि कई लोग कहते हैं कि भाई मैंने ज़मीन खरीद ली पता ही नहीं था, तो गलत है ये चीज़, ठीक है। आते हैं अपने सबसे फर्स्ट पॉइंट पर। इससे पहले साथियों मैं आपसे कहूँगा, यदि आप कोई भी लीगल एडवाइस, लीगल कंसल्टेशन, कोई भी कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं तो ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर जो है वो हमारा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और यदि आप उत्तर प्रदेश में कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं तो उसमें कोई डबल रजिस्ट्री तो नहीं, कोई फ्रॉड तो नहीं, कोई केस मुकदमा तो नहीं, उस पर कोई लोन तो नहीं, सारे आप डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन भी करवा सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आते हैं अपने साथियों टॉपिक पर, ठीक है। फर्स्ट कि SC ST की ज़मीन खरीदने का तरीका क्या है। साथियों जो रिसेंट में 2023 में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी ने जो एक दिया था, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे तस्वीर, ये जो कहा था ये आप लोगों के लिए नहीं है, ये है टाउनशिप नीति के लिए। बड़े बड़े प्रॉपर्टी डीलर होते हैं भाई, बड़े बड़े शहरों में टाउनशिप बढ़ाई जा रही, महानगर में टाउनशिप बढ़ाई जा रही। देखिए ऐसा है कि जनसंख्या बढ़ रही है, लोग भी बढ़ेंगे, लोग बढ़ेंगे तो भाई घर भी रहने के लिए होंगे और उनके लिए कॉलोनियाँ भी चाहिए। तो जो मान लीजिए जो मान लीजिए जो शहर है, बड़े बड़े शहर, वहाँ पे कॉलोनियाँ डेवलपमेंट होना है, तो उसके लिए जो है यहाँ पे आपको परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। लेकिन साथियों आम व्यक्ति जो है, ठीक है, उसे परमिशन लेना पड़ेगा। सेक्शन 98 स्पष्ट कहता है कि भाई यदि आप SC ST की ज़मीन खरीद रहे हैं, ठीक है, तो आपको परमिशन लेना ही लेना पड़ेगा। अभी आप मैं आपको आदेश भी दिखाऊंगा ये, ठीक है, ये पूरा आदेश है वो दिखाऊंगा, ठीक है, लेकिन अभी मत देखिए, समझ में नहीं आएगा।
तो क्या मैंने बताया कि आप SC ST ज़मीन जो है वो नहीं खरीद सकते, वो टाउनशिप के लिए है, जो आगे आदित्यनाथ योगी ने जो बताया था, ठीक है, टाउनशिप के लिए। वही नियम अभी भी चल रहा है कि साथियों यदि आप मान लीजिए ज़मीन खरीदना चाह रहे हैं तो सेक्शन 98 में कलेक्टर की परमिशन लीजिए आप, ठीक है, जो बेच रहा है उसे परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है, या आप सेक्शन 80 करवाइए, ठीक है, धारा 80 घोषित करवा लीजिए, 80 के बाद आप बेच सकते हैं प्लॉट वगैरह, ठीक है। तो दो ही कंडीशन है, इसके अलावा कोई भी SC ST की ज़मीन खरीदने का दूसरा तरीका नहीं है। अब साथियों हम आते हैं दूसरे पॉइंट पर, ठीक है। अब कई लोग कंफ्यूज हो गए होंगे कि भाई मैंने तो ऐसी रजिस्ट्री खरीद ली, उनके बारे में कि SC ST ज़मीन से खरीदी गई प्लॉट की ज़मीन की रजिस्ट्री कैंसिल होगी। देखिए साथियों, यदि आपने कोई परमिशन नहीं ली है, ठीक है, परमिशन नहीं लिए नहीं लिए तो सेक्शन 104 और 105 ये कहता है कि राज्य सरकार में नहीं तो होगी, कलेक्टर को पावर है, ठीक है। आपने बिना परमिशन अगर खरीद ली, ठीक है, तो आपकी राज्य सरकार को चली भी जाएगी ज़मीन, ठीक है, क्योंकि वह शून्य से प्रारंभ से ही शून्य मानी जाती है, यानी कि कैंसिल मानी जाती है। अब स्पष्ट जवाब देते हैं इसका, SC ST से खरीदी गई जमीन प्लॉट का रजिस्ट्री कैंसिल होगी, होगी, बिल्कुल होगी। कैसे होगी? तो देखिए साथियों, कई लोग क्या करते हैं कि उन्होंने कोई प्लॉट खरीदा ये, ठीक है, प्लॉट खरीदा, उन्होंने स्टाम्प पे लिखवा दिया आवासीय, ठीक है, आवासीय लिखवा दिया उन्होंने स्टाम्प पे, ठीक है ना। तो मात्र आवासीय लिखा देने से ये आबादी नहीं, आवासीय नहीं हो गया, आप इसे नहीं खरीद सकते, ठीक है। मैं अभी आदेश दिखाऊँगा अब, ठीक है। और साथियों यदि आपको ये खरीदना है तो या तो परमिशन लीजिए कलेक्टर से, या आप सेक्शन 80 में इसे आबादी घोषित करा दीजिए। गैर आबादी घोषित कराए यदि आपने ये खरीद लिया और रजिस्ट्री में भले आपने आबादी के स्टाम्प पे कर दिया हो, लेकिन आपकी रजिस्ट्री प्रारंभ से ही शून्य होती है और वह कैंसिल भी हो सकती है। चलिए मैं आपको विद प्रूफ के दिखाता हूँ कि जो भी इस चैनल पर जानकारी दी जाती है लीगल विद प्रूफ दी जाती है। और यदि आप कोई भी कंसल्टेशन, कोई भी कानूनी सलाह लेना चाह रहे हैं, ले सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथ ही फर्स्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं, फुटकर दुकान का दिया जाना, अनुसूचित जाति के सदस्य द्वारा भूमि का अंतरण, अंतरण यानी कि ट्रांसफर, यानी कि जिसे बेनाम भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। फुटकर दुकान दिए जाने के संबंध में प्रार्थना पत्र प्रेषित किया गया और अनुसूचित जाति के सदस्य द्वारा निष्पादित पट्टा विलेख उसे समर्थन में प्रेषित किया गया, ठीक है। सक्षम अधिकारी यानी कि कलेक्टर द्वारा अनुज्ञा नहीं दी गई थी, परमिशन नहीं दी गई थी। फुटकर दुकान दिए जाने के अंक देने के लिए पट्टे पर विचार नहीं किया गया था। प्रश्न ये है बहुत महत्वपूर्ण, अब यहाँ से देखिए आप कि क्या उत्तर प्रदेश जमींदारी भूमि व्यवस्था भूमि व्यवस्था अधिनियम धारा एक सौ सत्तावन के प्रावधान केवल कृषि भूमि पर लागू होंगे? यह धारित किया गया एक सौ सत्तावन का में प्रावधान किया गया है कि वह केवल कृषि भूमि पर लागू नहीं होंगे। यह धारित किया गया है कि कलेक्टर की अनुज्ञा के बिना यानी कि परमिशन के बिना पट्टा विलेख निष्पादित किया, पट्टा हो भाई कोई भी डीड, चाहे सेल डीड चाहे गिफ्ट डीड चाहे आप लीज पे दे रहे हैं, ठीक है, उसे ठीक ही उपेक्षित कर दिया है, उपेक्षित यानी कि शून्य कर दिया है। यदि सक्षम अधिकारी प्राधिकारी द्वारा अनुमति के बिना अनुसूचित जाति के पट्टा अभिलेख निष्पादित किया है तो उसे उपेक्षित किया जा सकता है, उपेक्षित यानी कि रद्द किया जा सकता है, ठीक है। यानी कि साथियों ये है कि यदि आप बिना परमिशन के खरीद रहे हैं, ठीक है, बिना धारा अस्सी की खरीद रहे हैं, अब तो अस्सी आ गई है, ठीक है, तो आपका ये ज़मीन जो है साथियों ये निश्चित ही तौर पे कैंसिल होने होगा और किसी ने अगर कार्रवाई कर दी तो ये जो ज़मीन जो आपकी है वो राज्य सरकार में निहित होने कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी आपको, ठीक है। ये जो दिया था ये भाई ये आदेश दिया था भाई, यहाँ पे देख सकते हैं स्टेट ऑफ यूपी 2019, ठीक है, ये आप देख सकते हैं आरएलटी में, और इसकी पीडीएफ भी आप ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। साथियों अब देखिए यहाँ पे आते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे कि SC ST की ज़मीन खरीदने का सही तरीका क्या है। देखिए SC ST की ज़मीन खरीदने का जो सही तरीका एकदम वैलिड वो है साथियों सेक्शन 98। यदि आप कोई भी कानून पीडीएफ के रूप में लेना चाहते हैं ले सकते हैं सब कुछ, ठीक है। 98 के फॉलो करो। अब 98 क्या कहती है, जो ज़मीन बेच रहा हो लगभग उस पर लगभग 15 बीघा ज़मीन होनी चाहिए, ठीक है, वो दूसरे जिला का होना चाहिए, ठीक है, तभी वो परमिशन मिलेगी। परमिशन कौन देगा, कलेक्टर। यानी कि साथियों यदि आप SC ST की ज़मीन लेना चाह रहे हो तो धारा अट्ठानवे करवाइए आप, सॉरी धारा अट्ठानवे में आप जो डीएम की परमिशन जो होती है वो आपको लेनी पड़ेगी, ठीक है। एक तो ये हो गया। अब कोई आप प्लॉट मकान दुकान खरीद रहे हो तो उसका करवा लीजिए उप जिलाधिकारी से धारा 80, ठीक है। अब ये ज़मीन जो है वो राजस्व की ज़मीन नहीं रही है तो आप धारा 80 करवाने के बाद एक प्लॉट या दुकान भी खरीद सकते हैं। तो ये साथियों दो तरीके हैं, ओनली ये केवल दो तरीके हैं। तीसरा अगर तरीका कोई भी आप अपना रहे हैं, आपने सोचा कि भाई हम आबादी के स्टाम्प पे कर देंगे, तो साथियों ये इलीगल है, ये एकदम इलीगल है, ठीक है ना साथियों। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यदि आप इस संबंध में, इन तीनों प्रश्न से संबंध में कोई भी कानूनी जानकारी लेना चाह रहे हैं साथियों, यदि आप उत्तर प्रदेश में कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं, कोई धोखाधड़ी ना हो जाए इसके संबंध में आप जो पेपर है वो चेक करवाना चाह रहे हैं, तो ये सारी सुविधाएं आपको मिल जाएंगी। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप पढ़ सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर भी मिल जाएगा। धन्यवाद।